दोस्तों नमस्कार, मैं हिमांशु शर्मा आप सभी का पुनः हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम बात करेंगे बुध देव के कुछ महा उपाय के विषय में, अद्भुत उपाय के विषय में। मैं इस उपाय को अद्भुत क्यों बोल रहा हूं? देखिए क्या होता है, जब हमारे पास कोई पत्री आती है पढ़ने के लिए, कोई जन्म कुंडली आती है पढ़ने के लिए, तो हमें सबसे पहले यह देखना होता है कि वह ग्रह किस किस भावों का मालिक है, वह किस भाव में जाकर बैठे हुए हैं, उनके ऊपर कितने शुभ और कितने अशुभ ग्रहों की दृष्टि है। उसके बाद फिर हम एक उनका प्रतिशत निकालते हैं, उसके अनुसार हम लोगों को रेमेडी बताते हैं कि भाई आप यह काम करें तो आपका काम पूरी तरीके से बन जाएगा। लेकिन आज जो मैं आपको महा उपाय बताने जा रहा हूँ उसमें आपको यह कतई देखने की ज़रूरत नहीं है कि यह ग्रह आपके लिए कारक हैं, अकारक हैं, कितने डिग्री में बैठे हैं, उनके ऊपर किस किस ग्रहों की दृष्टि है। बस आज जो मैं उपाय बताने जा रहा हूँ आप उसे करें, यकीन मानिए बुध देव धीरे धीरे आपको अपना पॉजिटिव रिजल्ट देना चालू कर देंगे। कारक है तो फिर भी आप इस उपाय को कर सकते हैं और अकारक है तो फिर भी आप इन उपायों को कर सकते हैं और बुध देव धीरे धीरे आपको शुभ परिणाम देने लगेंगे। चलिए फिर आज का कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। देखिए, नवों ग्रहों में बुध देव को राजकुमार की संज्ञा प्राप्त है। आंख, कान, गला, वाणी, स्किन, त्वचा, इन सब चीज़ों का कारकत्व बुध देव के पास है। अकाउंटेंसी, ब्रेन, ठीक है, इन सब से रिलेटेड किसी भी तरह का यदि आपको कोई परेशानी है तो आप इन उपायों को कर सकते हैं। सबसे पहला उपाय, महा उपाय, माँ भगवती की पूजा आराधना चालू कर दें। यदि आपको बुध देव से अच्छे रिजल्ट चाहिए तो आप माँ भगवती की पूजा सबसे पहले प्रारंभ करें, आराधना चालू करें। उनके किसी भी एक मंत्र का जो आपको उचित लगे उसका आप नियमित जाप चालू करें। एक मंत्र मैं आपके सामने रखता हूं, माँ भगवती का ही मंत्र है और उसका सीधा संबंध बुध देव से है।
या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस एक मंत्र का आप नियमित जाप कर सकते हैं। नंबर दो, किन्नरों को बुधवार के दिन हरी सब्जी, हरा साड़ी और पांच पाव मूंग, इन तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन बना के आपको किन्नरों को देना है और यह काम आपको लगातार पांच बुधवार करना है। ठीक है, चलिए अब हम आ जाते हैं अगले उपाय में। देखिए, बुध देव का जो बीज मंत्र है वह है ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सह बुधाय नमः। आप इस एक मंत्र का नियमित जाप चालू कर सकते हैं। इससे भी बुध देव चाहे कारक हों तो शुभ परिणाम बढ़ा देंगे और अकारक होंगे तो अपना अशुभ परिणाम को कम कर देंगे। अब हम आ जाते हैं तीसरे उपाय में। बारह वर्ष से कम उम्र की कन्याओं को, पांच कन्याओं को आप लगातार पांच बुधवार अपने घर बुलाएं, ससम्मान उनका पाँव धोएं और पाँव धोने के बाद उन्हें आप मीठा खिलाएं। ठीक है, पांच बुधवार यह काम आपको करना है। और जाते समय कुछ भी उन्हें बच्चों से रिलेटेड चीज़ जो हरे रंग की हो वह आप अवश्य ध्यान करें। जब वह आपके घर से जाएं, मीठा प्राप्त कर, भोजन प्राप्त कर, नाश्ता प्राप्त कर, तो पाँव छूकर उनका आशीर्वाद लें और उन्हें बोलें कि आप अपना हाथ हमारे सर में फेर कर आप हमें अपना आशीर्वाद देवें। ठीक है, अब हम आ जाते हैं अगले उपाय में। यदि आपकी फाइनेंशियल पोजीशन ठीक हो, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है आपको। यदि आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक हो तो आपको इस कार्य को करना है। जो दमा के जो पेशेंट हैं, यदि आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो दमा के पेशेंट है और उसकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है, व्यक्ति दमा का पेशेंट हो और उसकी आर्थिक स्थिति सही ना हो, उसे आप दमा से संबंधित दवाइयाँ अपने तरफ से गिफ्ट कर सकते हैं। यह एक बहुत ही अद्भुत उपाय है। यदि आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी हो तो आप इस कार्य को अवश्य करें।
ठीक है, चलिए अब हम आ जाते हैं हमारे अगले उपाय में। सभी ग्रहों का किसी न किसी वार के ऊपर आधिपत्य रहता है। बुध देव का वार है बुधवार, बुध देव का वार है बुधवार। तो आप बुधवार के दिन उपवास रह सकते हैं, व्रत रह सकते हैं। इससे भी बुध देव अपना शुभ परिणाम आपको देने लगेंगे तथा सारे अशुभ परिणाम धीरे-धीरे समाप्त हो जाएंगे। चलिए फिर आज के लिए आप सभी मुझे इजाज़त दें। अगले कार्यक्रम में मैं फिर एक नए विषय के साथ आपके सेवा में हाजिर होऊंगा। आज के लिए दोस्तों।